dental phobia मतलब जो dental ट्रीटमेंट होता है या dentist का डर या खौफ होता है उसको dental phobia कहते हैं। उसमें क्या होता है कि पेशेंट को पसीने आ रहे होते हैं, पेशेंट जो है घबरा रहा होता है, पेशेंट की दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है doctor अनम शहजाद और आज हमारा टॉपिक है dental phobia. फोबिया क्या होता है? फोबिया होता है डर किसी भी चीज़ का, और dental phobia मतलब जो dental ट्रीटमेंट होता है या dentist का डर या खौफ होता है उसको dental phobia कहते हैं। अब dental phobia होता क्यों है? इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। कुछ लोगों को जो dental इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जिसमें सुइयाँ होती हैं, ड्रिल्स होती हैं, हैंड पीसेस होते हैं, उन चीज़ों से डर लगता है, इस वजह से वो डरते हैं, उनको dental phobia हो जाता है। कुछ लोगों के पास्ट के माजी के बुरे एक्सपीरियंस होते हैं कि उन्होंने पहले कोई ट्रीटमेंट करवाया हो, वो बहुत पेनफुल एक्सपीरियंस उनका रहा हो, तो वो इस वजह से भी dentist के पास नहीं जाना चाहते फ्यूचर में, इस वजह से भी dental phobia हो सकता है। कुछ लोगों की साइकोलॉजिकल कंडीशंस हो सकती हैं कि किसी को एंग्जाइटी ऑलरेडी हो सकती है, डिप्रेशन हो सकता है, जिसकी वजह से उनको dental phobia वो डेवलप कर जाते हैं।
tibbi ऐप डाउनलोड करें और घर बैठे doctor से मशवरा हासिल करें। घर बैठे doctor से मशवरा करने के लिए telemedicine बटन पर क्लिक करें। स्टार्ट अ call button पर क्लिक करें और doctor से मशवरा हासिल करें।
अब उसके अलावा जो है कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं कि उनको ट्रस्ट इशू होता है कि वो dentist पे ट्रस्ट नहीं कर पाते कि ये मेरा पेन फ्री प्रोसीजर करेगा या ठीक से कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, तो इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं dental phobia की। अब dental phobia normally patient में किस तरह से ज़ाहिर होता है? ऑब्वियसली एक तो वो dentist के पास जाने से कतराते हैं कि नहीं जाना dentist के पास, जी हमारा नहीं दिल मान रहा, हम नहीं करवाना चाह रहे प्रोसीजर। दूसरे जो इसके सिम्टम्स क्लिनिकल सेटिंग्स में आपको क्लिनिक में हमें देखने को मिलते हैं, उसमें क्या होता है कि पेशेंट को पसीने आ रहे होते हैं, पेशेंट जो है घबरा रहा होता है, पेशेंट की दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। कई बार ऐसे होता है कि पेशेंट घबरा इतना रहे होते हैं कि उनका ब्लड प्रेशर लो होता है और ब्लड प्रेशर लो होने की वजह से बेहोश भी हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो dental phobia में आती हैं कि जो पेशेंट घबरा रहे होते हैं, वो डर रहे होते हैं dentist से या dental ट्रीटमेंट से, उनके साथ ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। अब dental phobia किन लोगों को होता है? dental phobia किसी भी एज के लोगों को हो सकते हैं। बच्चे होते हैं वो नॉर्मली डरते हैं क्योंकि ऑब्वियसली वो सुइयों से डरते हैं, इंजेक्शन नीडल्स जो होती हैं वो उनसे डरते हैं। मिडिल एज लोग भी डर सकते हैं, बूढ़े लोग भी डर सकते हैं, वो कोई भी dental phobia किसी की किसी को भी हो सकता है। कोई स्पेसिफिक एज नहीं है कि आपको dental phobia होगा या नहीं होगा, ठीक। अब dental phobia जो है उसको हम लोग किस तरह से केटर करते हैं, इसमें एक तो पेशेंट ने हमारा साथ देना होता है, दूसरा dentist का भी काम होता है कि dental phobia को केटर करे। उसकी डिफरेंट एक्सरसाइजेज होती हैं, डिफरेंट प्रैक्टिसेस होती हैं कि जिनसे हम पेशेंट्स को मैनेज करते हैं, जिन पेशेंट्स को dental phobia हो। सबसे पहला और सबसे आसान तो जो है हम पेशेंट को कहते हैं कि लंबे लंबे सांस लें, लंबे सांस लेंगे उससे वो रिलैक्स होते हैं, वो बेहतर फील करते हैं। उसके अलावा हम पेशेंट को जो है बताते हैं कि प्रोसीजर क्या होने वाला है, क्या प्रोसीजर है, किस तरह से करना है, हमने कौन से इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल करने हैं, किस तरह से हम इसको प्रोसीड करेंगे, वो सारा बताते हैं। पेशेंट को तसल्ली होती है कि जी ये ये काम मेरा होना है, इस तरह से होना है, वो भी उसको एक रिलैक्सेशन मोड में ले जाता है। उसके अलावा हमारे पास होती है डिस्ट्रैक्शन, सबसे बेस्ट चीज़ जो होती है। कई बार आपकी क्लिनिकल सेटिंग्स में आप म्यूज़िक लगा देते हैं, पेशेंट रिलैक्स फील करता है। बच्चे हों तो बच्चों को कोई आप वीडियो गेम्स या कोई ऐसी पेंटिंग्स दिखा देते हैं कि वो उसमें डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और हम उनमें जो है उनका ट्रीटमेंट परफॉर्म कर सकते हैं। ये सारी जो हैं डिस्ट्रैक्टिव प्रोसीजर प्रोसीजर्स होते हैं जिनमें हम लोग आराम से पेशेंट को डिस्ट्रैक्ट करके उनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं अगर वो हमारा साथ दें तो। उसके अलावा जो है हम पेशेंट को समझाते हैं कि कोई हम प्रोसीजर आपका स्टार्ट करने लगे, अगर आपको कोई मसला हो तो आप अपना हाथ उठा दें, हम उसी वक्त रुक जाएंगे। पेशेंट को इससे भी तसल्ली होती है कि अगर मुझे कहीं पे मसला होगा या पेन होगी तो dentist जो है वो मेरी बात सुनेगा और रुक जाएगा। उसके अलावा आगे हमारे पास फिर दूसरे प्रोसीजर्स आ जाते हैं, ऐसे ट्रीटमेंट्स आ जाते हैं जिनमें हम dental phobia वाले पेशेंट्स को केटर कर सकते हैं। उसमें क्या आ जाता है, हम पेशेंट को जो है रिलेटिव एनाल्जेसिया दे सकते हैं। एनाल्जेसिया का मतलब है कि दर्द को रोकने वाली दवाई। उसमें क्या आता है, नॉर्मली हम कुछ ऐसी गैसेस होती हैं जो पेशेंट को हम लोग फेस मास्क के ज़रिए जो हैं वो सुंघाते हैं और उससे वो रिलैक्स हो जाते हैं, पेन फ्री हो जाते हैं, तो वो अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। वो भी काम ना आए तो आगे अगला स्टेप हमारे पास कॉन्शियस सेडेशन का होता है। कॉन्शियस सेडेशन में क्या करते हैं कि पेशेंट को एक आईवी आपकी नसों में जो है वेन्स में एक ऐसा वो लगा देते हैं, इंजेक्शन लगा देते हैं, जिससे पेशेंट जो है वो नीम सोने की हालत में चला जाता है। पूरी तरह से सो भी नहीं रहा होता, लेकिन वो पेशेंट कॉन्शियस भी नहीं होता उस तरह से, तो वो उस कंडीशन में भी रिलैक्स्ड होता है, हम उसमें अपना ट्रीटमेंट परफॉर्म कर सकते हैं और उसके कोई एज सच नुकसान भी नहीं है। और लास्ट जो है वो जनरल एनेस्थीसिया आ जाता है कि जिसमें आपको पूरा बेहोश कर देते हैं। लेकिन जनरल एनेस्थीसिया नॉर्मली पेशेंट्स को तब दिया जाता है जब हमने मेजर सर्जरीज परफॉर्म करनी हो, कोई कैंसर वगैरह हो या इस तरह की सर्जरीज, तब जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है, अदरवाइज़ उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। अब dental phobia, एक dental फोबिक पेशेंट जो है उसको क्या नुकसान हो सकते हैं अगर वो अपने फोबिया को, अपने डर को आ, का ओवरकम करने की कोशिश ना करे तो। ऑब्वियसली अगर उसको एक फोबिया, एक डर है और वो उस डर की वजह से dentist के पास नहीं जा रहा, तो उस डर की वजह से उसका जो काम है वो ज़्यादा बढ़ सकता है कि अगर उसके दांत में कीड़ा लगा है, वो कीड़ा पहले फिलिंग की तरफ जाएगा, फिलिंग से वो रूट केनाल की तरफ जाएगा और रूट केनाल से वो दांत निकलवाने की स्टेज तक पहुंच जाएगा और वो अपने डर की वजह से अपना दांत खो बैठेगा। या कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि अगर पेशेंट को डर है और वो उस डर की वजह से नहीं जा रहा, तो हो सकता है कि उसके मुंह में कोई ऐसी बीमारी हो रही हो जो अनडायग्नोज जा रही हो, पेशेंट तकलीफ में हो लेकिन वो अपने डर की वजह से ना जा रहा हो।
तो इसमें पेशेंट्स को भी dentist के पास जाना चाहिए, उनसे डिस्कस करना चाहिए कि किस तरह से वो अपने dental phobia को ओवरकम कर सकते हैं, अपना ये खौफ ख़त्म कर सकते हैं और ताकि वो अपना ट्रीटमेंट अच्छे से करवा सकें। और dentist को भी पेशेंट को काउंसिल करना चाहिए, समझाना चाहिए कि जिस तरह से पेशेंट कंफर्टेबल फील करे और अपना ट्रीटमेंट करवा ले। तो ये था आज का हमारा टॉपिक dental phobia का। उम्मीद है कि आपको इसमें काफ़ी सारी बातें इन्फॉर्मेटिव लगी होंगी, समझ आई होंगी और अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरीज हों, कोई सवाल जवाब हों तो वो उस tibbi के प्लेटफॉर्म से आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। Thank you very much.